हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आप ही के YouTube channel Study time में। तो दोस्तों यूपीएससी ने सी capf की बहुत ही बम्पर भर्ती निकाली है दोस्तों। जी हाँ, capf central arm police forces, ये 2022 की जो वैकेंसीज हैं 253 vacancies all over India दोस्तों, जो कि assistant commandant पोस्ट के लिए होती हैं। बहुत सारे लोग इसके लिए जान लगा देते हैं। तो दोस्तों ये बम्पर भर्ती निकल चुकी है। इस वीडियो में मैं आपको साथ सब कुछ डिटेल में शेयर करूंगा। एग्जाम का पैटर्न क्या होगा, syllabus क्या होगा, एलिजिबिलिटी क्या होगी, सैलरी कितनी होगी, आपकी सब के सब चीज़ें मैं डिस्कस करूंगा। तो प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, वीडियो को लाइक कर दो, बेल आइकन को जरूर हिट कीजिएगा। और डिस्क्रिप्शन में हमारे Telegram channel का लिंक है दोस्तों, वहाँ पे जाके ज्वाइन कीजिए। सबसे पहले मैं अपडेट वहाँ पे शेयर करता हूँ। तो दोस्तों सबसे पहले एप्लीकेशन जो फीस होने वाली है वो दो सौ रुपये होने वाली है। अगर आप schedule caste, schedule tribe, female हो तो आपको ये फीस नहीं देनी पड़ेगी। ऑनलाइन अप्लाई करना है, ऑनलाइन ही आपको फीस देनी है दोस्तों। 20 अप्रैल से ऑनलाइन अप्लाई करने की डेट शुरू हो चुकी है और ये 10 मई 2022 शाम को 6 बजे तक रहने वाली है दोस्तों। ठीक है, जो ऑनलाइन एप्लीकेशन है उनको विड्रॉ करने की डेट है 17 मई से 23 मई तक शाम को 6 बजे तक। और जो एग्जाम की डेट है बच्चों वो 7 अगस्त दी गई है 2022। जो age criteria की बात करें तो दोस्तों मिनिमम एज 20 साल होनी चाहिए, मैक्सिमम एज 25 साल मांगी है यहाँ पे। वहाँ पे क्लियर लिखा गया है कि जो भी आपका जो एस्पिरेंट्स है वो दो, दो अगस्त उन्नीस सौ सत्तानवे, नाइनटीन नाइन्टी सेवन से पहले जन्म नहीं हुआ होना चाहिए और 1 अगस्त 2022 के बाद जन्म नहीं होना चाहिए। ठीक है, एज रिलैक्सेशन एज पर जो कैटेगरी वाइज रहती है वो रहेगी। क्वालिफिकेशन की बात करें तो दोस्तों, दोस्तों कोई भी आपके पास बैचलर डिग्री, जी हाँ, कोई भी ग्रेजुएशन की डिग्री होनी चाहिए, कोई पर्टिकुलर नहीं चाहिए कि आपके पास बीए या बीएससी या बीटेक या बीकॉम, ऐसा कुछ नहीं है। कोई भी ग्रेजुएशन आपके पास होनी चाहिए। अगर ब्रेकडाउन देखें तो बीएसएफ की assistant commandant की पोस्टें हैं 66, सीआरपीएफ की हैं 29, सीआईएसएफ की हैं 62, आईटीबीपी की हैं 14 और एसएसबी की हैं दोस्तों 82। ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं हम। सबसे पहले हम देखेंगे ऑनलाइन दो पार्ट में अप्लाई होगा। तो बच्चों यूपीएससी के मैक्सिमम जो, जो उनके फॉर्म होते हैं वो दो पार्ट में अप्लाई होते हैं। पार्ट वन पे जैसे ही हम क्लिक करेंगे तो हमारे पास ये पार्ट वन आ जाएगा। तो यहाँ पे हमें पार्ट वन पे क्लिक करके पार्ट वन को भरना है। There after part two में हमें सारी डिटेल्स भर के हमारे पास जो हमारा फॉर्म होगा वो प्रोविजनली सबमिट होके हमारे पास उसका प्रिंट लेके रख लेना है। ये हो गया अप्लाई ऑनलाइन, ऑनलाइन अप्लाई करने के बाद। दूसरी चीज़ है बच्चों, एग्जाम पैटर्न कैसा रहने वाला है। अगर हम एग्जाम पैटर्न की बात करें आपकी, वो भी यहाँ पे बिल्कुल क्लियरली बताया हुआ है कि सबसे पहले जो आपका रिटर्न एग्जाम होगा, दो पेपर होंगे आपके, ठीक है। इसमें आपको कुछ चीज़ों का ध्यान रखना है। दो पेपर होंगे आपके। पेपर वन आपका होगा जनरल एबिलिटी एंड इंटेलिजेंस का, जो कि ढाई सौ मार्क्स का होगा, और जो दूसरा होगा वो होगा आपका general studies essay and comprehension, जो कि 200 मार्क्स का होगा। ठीक है, पेपर वन दोस्तों आपका ऑब्जेक्टिव टाइप होगा, जबकि जो आपका पेपर टू है वो आपका सब्जेक्टिव टाइप होगा। ठीक है दोस्तों, अलग अलग पेपर के लिए अलग अलग मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स रखे गए हैं। तो ये रहेगा आपका पेपर का मोटा मोटा पैटर्न, लेकिन हम आपको पूरा syllabus भी बताएंगे। एलिजिबिलिटी आपको बता दी मैंने, सिलेक्शन प्रोसेस, सिलेक्शन प्रोसेस की बात करेंगे अभी हम। जैसे सिलेक्शन प्रोसेस पे हम आएंगे तो देखिए सिलेक्शन प्रोसेस में क्या होगा कि देखिए सबसे पहले सिलेक्शन प्रोसेस जो होगा आपका तीन स्टेज में होगा। सबसे पहले आपका रिटर्न होगा, रिटर्न में आपको बता दिया ना कि आपके दो टेस्ट होंगे। दूसरा होगा आपका फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट, उसमें आपका दौड़, पुशअप, सिटअप, ये सब चीज़ें फिजिकल चीज़ें देखी जाएंगी। साथ में आपका मेडिकल टेस्ट भी होगा जिसमें आपके मेडिकल स्टैंडर्ड्स देखे जाएंगे। तीसरा जो होगा दोस्तों वो होगा आपका इंटरव्यू, इंटरव्यू पर्सनैलिटी टेस्ट जिसको कहते हैं, ये करवाया जाएगा। ये होंगे आपके सिलेक्शन प्रोसीजर। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ बात है कि इसका syllabus क्या रहने वाला है। तो syllabus की जहाँ तक बच्चों हम बात करेंगे, syllabus में सबसे पहले आपके पास जनरल एबिलिटी एंड इंटेलिजेंस में देखा जाएगा तो general mental ability, general science, current events जो हम करंट अफेयर्स भी कहते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। इंडियन पॉलिटिक्स और economics, history of India, India and world geography, ये सब आपके पेपर वन के syllabus में रहेंगे। ठीक है दोस्तों, दूसरा आता है पेपर टू। पेपर टू में आपका जनरल स्टडीज़, एसेज, कॉम्प्रीहेंशंस, उसमें पार्ट ए में जो आपके ऐसे क्वेश्चंस रहेंगे, बी में आपके कॉम्प्रीहेंशंस वगैरह रहेंगे। ये आपका syllabus रहेगा आपका पार्ट टू के लिए। ठीक है दोस्तों, चिंता मत कीजिए, Telegram channel पे मैं इसकी पीडीएफ भी अपलोड कर दूंगा, तो वहाँ पे आप आराम से डाउनलोड करके अपने पास रख के उसको, उसकी जो preparation है वो शुरू कर सकते हैं। तो दोस्तों जल्दी से अप्लाई कर दीजिए, लास्ट डेट भी आने वाली है बहुत जल्दी। तो वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में, बाय बाय, टेक केयर।